यहां पर मैं आपको अभी देख सकते हैं आप जैसे मैंने CDSL का चार्ट ओपन कर रहा है यहां पर मैं आपको यह बताऊंगा कि इस स्विंग ट्रेड में मैंने किस तरीके से जो है यह एक 200 moving average जो मैंने इसमें आड कर रहा है क्यों मैंने यह एड किया क्या इसके पीछे के रीजन से आड करने के तो मैं आपको अभी बताऊंगा आप यहां देखेंगे कि 200 moving average पर प्राइस काफी टाइम आके एक जो है रीटेस्ट करता था रेवर को रिस्पेक करता था यहां स सस्टेन नहीं किया प्राइस 1453 के लेवल पे और यहां से प्राइस सस्टेन ना होने के वज़ा से नीचे आया और आप देखेंगे बापैस इसने रीटेस्ट किया काफी टाइम बाद 1084 का जो इसका लेवल था वो इसने यहां पे टच किया moving average को उसके बाद आप देखेंग कि इस लेवल पे आके यहां पे moving average के उपर आके काफी bullish engulfing candle बनी है काफी ही जादा जो है bullish candle बनी मेरी entry जो थी वो somewhere around 900 थी वो मैंने क्यों उस तरफ entry ली है वो मैं आपको बताऊंगा अब आपको मैं पहले उससे पहले weekly time frame दिखाता हूँ weekly time frame पे आप देखोगी कि 200 moving average पे price आके retest किया था एक बार इस लेवल पे प्राइज ने जो है support लिया 200 moving average का आप यह देखोगे आपको मैं अपनी entry भी दिखाऊंगा मैंने कौन से level पे entry गया somewhere around 900 यह मेरा जो है entry level था यहां पे मैंने कहीं entry level लिया था इसका जैसे आपको मैं यहां पे दिखा सकता हूँ सो यह देख सकते हैं आप कि यह 900 जो है मेरा entry level था यहां पे और यहां से price ने आप देखेंगे कि एक pin बार छोड़ी थी and then बहुत ही जादा bullish engulfing candle बनाई थी बट यहां पे जैसी उसने pin बार छोड़ा तो मैंने यहां पे अपना 900 के level पे जो है entry कर ली थी weekly time frame पे क्योंकि next week था और मेरा stop loss भी बहुत छोटा सा था अब आप यहां पे देखेंगे कि एक काफी अच्छी trend line भी आ रही है अभी फिलाल जो मेरे targets है वो काफी उपर के इसलिए मैंने exit नहीं किया वो मैं बताता हूँ क्यों मैंने exit नहीं किया so यह एक trend line आ रही है आप देख सकते हैं यहाप एक trend line मैंने draw करी है green color से so यह trend line आप देखेंगे कि काफी time से जो price ऐसे retest कर रहा था यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ जब 1708 पे था price ने high किया उसके बाद से price काफी downtrend में था and बार बार इस trend line को जो है respect कर रहा था and then at last न 11,000 का profit है बट अभी मैं इसको hold कर रहा हूं और मेरे जो next level के targets रहेंगे इसमें वो कुछ somewhere around रहेंगे आपके एक तो 1400 यह मेरा पहला target रहेगा और जो दूसरा target रहेगा मेरा वो रहेगा यह high का so इस target के लिए मैं अभी plan कर रहा हूं might be यह 2-3 महीने का time frame होगा यह touch कर जाए बट आप इसमें plan करेंगे तो कुछ somewhere around 11,000 152 के आसपास आप इससे plan कर सकते है trade को और आप इसमें target ले सकते है 1453 का थोड़ा सा long आपका horizon है I mean 2-3 months का तो 1600 जो है आप इसको plan कर सकते है काफी ही bullish pattern बना है काफी ही लंबे समय का इसने range bond को एक breakout दिया है so आप इसे plan कर सकते है और मेरा जो next level है मैं उस पर फिर ये next video बनाऊंगा कि मेरा जो target है कि आप वो hit हुआ है या फिर नहीं हुआ या फिर मैं अपनी जो quantities है वो exit करूंगा सारी thank you so much guys इसी तरीके से मैं और video लाऊंगा and please please do subscribe to my channel thank you so much